कि नमस्कार साथियों फ्यूचर लाइबरीन के इसे ओनलाइन डिजिटल प्लेटफोर्म पर आप सभी का स्वागत है जैसा कि दूस्तों नेट के भी आप से पन चल रहे हैं लगातार क्लासे जो अपनी नेट के अकोडिंग चल रही है तो आप नेट के अकोडिंग आप बहु पूढ़न से हो जाएंगी और अगर यह से हो गई तो इन फ्यूचर आपको यहां से जो भी एक्जाम के अंदर जो भी कियो संचाने हो या पुछे जाते हैं उनको बड़े सब्सक्राइब इत्मिल्सक्राण। जो है वो यूजी सी नेट का पड़ तो ही है आप लोगों के लिए आगे को लेक्चर का अभी फ्राइडे को चांस बंद रहा है फ्राइडे को जो नोटिफिकेशन का चांस है तो आप देखेगा आने वाले समय में अगर आती है बरती तो आप लगातार उसके लिए को के लिए के साओते हैं या से अपने आपको प्रिपर कर सकते हैं आज समिंदु प्रमा करूंगा आप लोगों से दूसote वो बढ़ाइस और इसको इंपर साथ यह साथ इसको चय रोप में चेन साथ एक स्बुच्फ्टा की अबिए जा साइटी के रूप में जो डवलप मेंड जो इसका हो रहा है उसमें कौन-कौन सी चीजों को इसमें सामिल क्या जा सकता है या इनक्लूड क्या सकता है उन सब कि क्या है ठीक है ना या यह जो है इसकी location कहां यानि कहां located है यह यह सारी की सारी चीजे जो है वह अपन क्या करेंगे सामिल करेंगे तो आप लगातारी चीजों को देखते रहेगा बड़े अच्छे तरीके से आप इनको पढ़ते रहेगा यह सारी चीजे जो है वह exam के point of view से very important यानि exam में यहां से क्या बनते हैं तो जो क्या रखना है द्यान में रखना है सबसे पहले बात करेंगे दूस्तों इसका पूरा नाम क्या है तो वह आपको द्यान में रखना है दूस्तों इसका जो पूरा नाम के अगर बात करेंगे तो यह है भाबा भाबा जो है दूस्तो पूरा नाम है भाबा ओटो मिग रिसरस एंटर यह इसका पूरा नाम यह तो इसको आप हिंदी में लीजेगा यह बनेगा क्या बढ़ी यह बनेगा प्रमानू ठीक न ये बनेगा क्या बई परमानू या एक जगे लिखा रहेगा आणविक तो आप दोनों ही नाम जो है वह आप क्या रखेगा द्यान रखेगा यहीं आणविक सोध केंदर अब पिछे जो नाम अपने एक लिया है वो आप याद रखेगा वो कोन है वो है भाबा तो पूरा नाम बन जाएगा क्या भाबा प्रमानू या ओबलिक लगा के लिखेगा आणवी के सोध केंदर जो है यह क्या है भाई यह बार्ख है बार्ख के बारे में छुटोडी बादचीत है उसको वियपण सामिल करते हैं सा पर एक महत्वपूर्ण व्यक्ति हैं जिनका आपको नाम द्यान रखना पड़ेगा उनके बारे में जितना मैं बताओं उतना ही कम है दोस्तों यह कौन तो यह हैं डोक्टर होमी जहांगीर भाबा ठीक ना याद रखेगा यह कौन है दोस्तों तो आप याद रखेगा यह ह है होमी जहांगीर भाबा बात करेंगे दोस्तों होमी जहांगीर भाबा के बारे में यूँ समझेगा कि भारत को एक एक आणविक सकती संपन राष्टर बनाने में अगर किसी वेक्ति की महत्वपूर्ण भूमिका रही तो आणविक सकती संपन राष्टर बनाने में महत्व पूर्ण भूमिका निबाने वाले व्यक्ति कौन थे दोस्तों डाक्टर होमी जांगीर बाबा थे इनके बारे में थोड़ी दोच्यार बाते अपन सामिल कर लेते हैं आलागे एक्जाम के पॉइंट उप्विस्ट इंपोर्टेंट नहीं है लेकिन फिर भी आपको ध्यान में और बात करें दोस्तों यहां से आप इसको याद रखेगा 1966 में 1966 में जन्वरी चोबीस को कब भई तो याद रखेगा 1966 से जन्वरी चोबीस को इनकी क्या हो गई थी इनकी मृत्य हो गई अल्पकाल यानि यह समझेगा कि ज्यादा समय तक जिवित नहीं रहे उस समय उस्तना आयूती वह ज्यादा होती थी आज की स्ततिया अलग है थोड़ी सी आप यह मान की चलिए यहां पर लगवक 55 वर्स की जो है अवस्ता है 55 एक जो है दोस्तों इसमें यह लोग यह क्या हो गई यह इस दुनिया से अलविदा कह दिया अदर वाइस आप इसको इस तरीके से या संपनलास्तर आदम की आदमिया का नाम की जांगिर भाबा अधा जिनका क्या और भारत में प्रमानु ऐह में प्रमानु कारिय क्लीए करना प्रमानुकार्य कर्मों की कल्पना करने वाले कर्मानुकार्य कर्मों की क्या वही तो आप याद रखेगा भारत में प्रमानुकार्य कर्मों की कल्पना करने वाले पहले वेक्ति कल्पना करने वाले जो प्रथम वेक्ति थे करने वाले वाले प्रथम वेक्ति जो हैं वो कौन इनके बारे में आपको ध्या ermक तोवर्काव थोका आप यादक्र लीकति हों डाक्टर भाबा जो है वो नाइंटीन फोर्टी फाइप में मैं मीनिस स़न उनीस अपेंतालिस में यह के साथ यह टाटा के साथ में टाटा इस्टिटूट ऊप एक रिशर्च शर्च का संस्तान जिसके बारे में बातचीत करेंगे AA Institute घ्र सबसे इंपोर्टेंट बात आप को यहां से द्यान में रखनी है वह यही रखनी है दोस्तों कि यह भारत में प्रमाणु सक्ति संपन्ता की ओर ले जाने वाले जो व्यक्ति अगर कोई थे तो वह डोक्टर होमी जहांगिर बाबा थे आज कि अगर इस्ततियों की बात करें तो आज अपन जो देख पा रहे हैं अपन जो मैसूस करें अगर आज भारत परमाणु संपन्त सक्ति राष्ट्र नहीं है ओता तो आप यह मान के चलिएगा कि अपने जो पड़ो सी राष्ट्र जो हैं वोई भारत को क्या करते हैं वोई भारत को नीचा किरा देते तो आज यानिमें अगर पहला काम किसी ब्एक्ति के द्वारा किया था दोस्थ तो वह कौन थे षगर строga में ल्टक्टर होमी जांगिर भाबा थे जिनके संदर में बात voters करेंगे कि .. दाक्टर होमी जांगिर भाबा ने जो कल्पना जो सामिल की कल्पना सीलता का जो उन्होंने समावेश किया उसके लिए डाक्टर होमी जांगिर भाबा ने क्या किया वह उन्होंने शुरू किये इसके लिए डाक्टर भाबा ने क्या किया देखो डाक्टर भाबा ने 1945 में कब तो आप यादखेगा 1945 में यह सारे काम कहां हो रहे थे भई तो वो भी आप यादखेगा यह सारे काम उस समय का बंबई और वर्तमान का मुंबई ठीक ना यादखेगा उस समय का बंबई और वर्तमान का क्या भई मुंबई यहां पर भी क्या है तो आप यादखेगा यहां प गएगा टाटा इंस्टिुट्ट ओफ फंडर्मेंटल रिसर्च स्टीक रना तके इस चीट्ट ऑफ मेंटल करतें योट फंडर मेंटल य क्या नाम से एक नाम से एक डते हैं एक यस्थान के इस्तापना करते नाम से एक क्या करते हैं संसितान की क्या करते हैं तो आप याद रखिएगा संसितान की अस्तापना करते हैं और यह जो है यह जो है दोस्तों यह है Dr. Homey Janganir Bhabha के जीवन का क्या है यह मानिः चलिएगा कि यह पहला प्रियास्ता जिसको आप और सोट नेम भी आप याद रखेगा ये बन जाएगा क्या भई तो आप याद रख लिजेगा इसको ये बन जाएगा TIFR यानि टाटा इस्टिट्यूट और के नाम से क्या बना देते हैं ये एक सोसाइटी बना देते हैं और बात करें इसके बाद में तो यह राष्ट को प्रमाणू सक्ति संपन बनाने तो क्या ने प्रमाणू सक्ति संपन या प्रमाणू उर्जा में प्रमाणू उर्जा में क्या बनाने के लिए प्रमाणू उर्ज से वह तीन जनवरी को किया जता है तीन जनवरी में भी आपको एक डेट जो है वह आपको याद रखना है और यहां भी आपको एक छोटा सा नाम जो है वह दोस्तों आ प्रेंट्रो प्रेंट्रो स्टाइबश्टोड एक संस्ता बनाते हैं को याद रखेंगा है। utamik energy टीकाना याद रेखेगा है अमरेबलिसले इस्टेबलिसमेंट टीकाना याद रिकेगा इस्टभाल स्टमाइबलिसले इस ड्रोम भाड़ इंडर इस नाम से क्या करते हैं इसनाम से क्या करते हैं इसनाम से यह बनातेx rain इसके संदर्रीविद आप याद रखेगा यह संस्ता बनाते यह बनाते ञैंक्तर 10 जन्वरी नाइंति ее 94 उसका भी मुखňले कहा है तो आप याद रखेगा दो इसका भी मुख्याले कह भाणू उडजा का एक क्शितर में एक महारत आसिल करने वाला देश बने ऐसा प्रियास जो है भारत में प्रमण उर्जा से जुड़े जो विभिन प्रकार के कारियें वो क्या उपाई भई संपाधित होता है साथी साथ यहां से आपको याद रखना है 1966 में यानि जो अपने डेट यहां पर मेंचन किया था जन्वरी और 66 को इनकी क्या हो गई थी इनकी डेथ हो गई थी हिस डेथ के बाद में 1966 में यानि आपको याद रखना है सन 1966 में यानि 1966 में जो भावा ने नि डोक्टर होमी जांगिर बाबा ने क्या किया बहई जो इस्टीट बनाय था ठीक ना याद रखेगा बाभा ने क्या किया था वरी दाप्टो हओंई जो स्टिटीट बनाये था जिसके लिए अपने लिखा था अभी ay pèrely at badummy हे साथ में अस्तान लिखा था टॉंब यस तान लिखा क्या गया इसका नम परिवर्थित किया गया इसका क्या किया गया तो आप याद रखेगा इसका नाम परिवर्तित कर दिया गया इसका क्या कर दिया गया तो वह भी आप याद रखेगा और अनार में सकति संपनराश्ट्र बराने का प्रयास किया गया आधुरिक नाम जो है वो आधूरिक नंढ भार्क है साथ ही सात यहां से जैसा आपने पीछे बीच में बाते सामिल किये कि यहां से भारत को परमानु सक्ति संपन राष्ट्र बराने का जो प्रियास है वो किया गया अगर यहां से छोटी ओडी बाते अगर पुछी जाए आप से कि इसका मुख्याले कहां इस्तित है तो वो भी आपको दिमाग में रखना है यानि यह जो बार्क जो है वो अपने को कब दिखाई पड़ता है तो सबसे पहले आपको याद रखना है बार्क जो है वो अपने को दिखाई पड़ता है कब भई 1966 में साथ ही आपको याद रखना है दोस्तों इसका मुख्याले किसका मुख्याले बई तो आप याद रखना है बार्क का मुख्याले यह कहां है तो आप याद रखेगा इसका मुख्याले जो है वो वर्तमान में कहां है भई मुंबई महाराष्ट्रा में क्या है भई इसका मुख्याले जो है वो इस्तित है साथ आपको याद रुखना है जुस्तों आज अगर बात करें बार्क के संदर में अगर अ बात करेंगे बार्क ने एक सोसाइटी का क्या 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 है यह सोसाइटी क्या है तो आप यादर किया दूस्तों यह डबल यह से यह क्या है यह क्या है यह किसका भाग है तो वह भी आप यादर कियेगा यह किसका भाग है यह बार्क क्या है बार्क यानि भाबा ओटोमिक रिस यदर याद्र केगा यहां पर समय पर करिकना पर क्यारा इसका पूरा नाम आज अगर किस संदर में और कि चो भी ऐड़केशनल जो डफलाप्मेंट किया जा रहा है यह एड़केशनल जो एक्टिविटी कि जा रही है वह हों सारी कि सारी एक्टिविटी जो है दोस्तों वहाज किसे मादम से की जाती है तो educational activity जो है वो जिस बरकी सोसाइटी के द्वारा की जा रही है उस society का नाम क्या है दो सोसाइटी का नाम जो है वो AWS है यानि cotton energy education society जो है वो किसका पार्ट है तो आप याद रुकिए क latte दोसतों यह जो पारट है यह कुछ का पार्ट है तो यह जो है वह बार्कां पार्ट है ज़से आप नाम और याद रखेगा नुक्लेर पावर यह प्रमानु सक्ती आप जिससे आप नियानमे राख सकें किसको लीजेगा व कैसे नुकलेर यानि झूक्लेयर साइन्स को न्यूक्लेयर साइन्स के एंड्ट एक्नोलोजी Boys जो है वो प्शुरे संपूर्ण भारत में यानि पूरे भारत में जिस सोसाइटी के मादियम से या जिस इस इस्टिटूट के द्वारा डवलप हो रहा है दोस्तों वह कौन है वह तो वह आप याद रखेगा वह भी बारक है यह एक बार यूजी से नेट में पूछा हुआ है कि नुक्लियर साइन्स वह टैकनोलोजी जो है उसका डवलप्मेंट संपूर्ण भारत में किसके द्वा डवलप्मेंट हो रहे हैं वह भी किसके द्वारा हो रहे हैं तो वह भी आप याद रखेगा वह भी बार्क के द्वारा ही क्या किया जा रहा इसका डवलप्मेंट जो है वह किया जा रहा है दूस्तों बार्क जो है विविन परकार के लिट्रेचर को भी क्या करता है यहां पर बार का संदर में आएगा ऐसे लाइब साइंस ठीक है ना याद रखेगा बार के संदर में आएगा लाइब साइंस लिट्रेचर ठीक है ना नाः अबलान भी से कर रहा है तो आप याद केगा 1957 और हो ये energíaड और भारत ना भी किये चोड़े ज्यान के संदर्ब में जो सुचनाओं का जो reporting मान लीजी या HealdburgMus颐 करने काम जो है उन परतिवेद्व की यानि जो रिपोर्टिंग Оonse इसकार को संपादित करता है साथ ही साथ थो यह अलग अलग प्रकार के जो तो बार्ग जो है वो अलग-लग प्रकार के कुछ एक publish ke sip का कार यह Bहता है यह कुछी जो हो क्या करता है यह בחudी जिनको यह publish करता है जो जिनका संवंध खास करकिन के साथ में है तो वो भी exam में पुछे जाने क्या होते है चांसे जोते हैं तो उसके संदर में भी अपने एक दो बाते जो है वह अपन क्या कर लेते हैं सामिल कर लेते हैं साथ ही साथ इंडियन इस्टिटूट ओफ साइंस का भी क्या है दोस्तों समंद्ध जो है वो किसके साथ में इंडियन इस्टिटूट ओफ साइंस का समंद्ध ज भारति विज्ञान संस्तान का संदभ सब्सक्राइब किसके साथ में तो वह भी बार्ग के साथ में और बार्क जो है वह विशिष्ट परकार के क्या करता है कुछ एक पब्लिकेशन जो है वह भी करता तो आप याद रखेगा Publications of Bark ठीक ना याद रखेगा Publications of Bark आप बार्क जैसा अपने किया है तो क्या अपने यहाँ पर सामिल किया है कि यह किस से संबंदित है तो यह जो है वो पूरा का पूरा जो है वो nuclear power या atomic energy इनके साथ में क्या है संबंदित है तो यह नूखली के साथ में जुड़े हुए जो है वही पप्लिकेशन करेगा इसमें भी आप किसको ले सबसे पहले तो आप याद रखेगा यह नूखले सब्सक्राइब करने बुलेटिन के नाम से आपको द्यान में रखना है छोड़ा सापने दिमागए वह आप ऐसे भी लगा सकते हैं जो भुलेटिन जो होते हैं तो थोट मोस्ट निश्टो जो बुलेटीन ओते हैं वह सापताइक भी प्रकासी नुपसे पूछ ले जाएक नुकुलर इंफोरमेशन बुलेटीन तो वह आप याद किया गाज İसके संदर है तो क्या है यह यहां पर बात करें उस्तो तो यहां पर आप यह क्या है वह साथ ही साथ कुछ एक के पार्ट भी करन्ट का मलद जो सी एएस को डवलप करता हूं जिसके संदर में पीछे भी पढ़ाए कि आखुवार की जो हैं उनको किस तरीके से तरीके से सामिल की जाती है या वो क्या करने काम करती है तो एक आप यहां से इसका प्रकासन जो है वो भी आप यादर कियेगा वो कौन सा है तो दूसरों वह करेंट अवेडिनेंस ठीक है वह आप याद किया क्या रहेगा सामिल रहेगा तो धोनों ही नाम आपको याद रखना है रिजल कि हर आपको याद हो रहेगा पर इसकी Climate करेंगे तो यह Even piece like oh चीजो वह बुब्लिश्ट करता है आप सोसलन की या माध्यम से डवलब करता है वह तो है तो सॉसाइटी क्या है तो उसाइटी जैसा आपने बात किया했 MS Teams और सोशियल रिपोर्ट्स सोशियल रिपोर्ट्स इसाधिया ठीजिक को किया है यह प्रकाशन करता करता है और बिब्लियोग्राफी ओप सोशियल रिपोर्टेल जो है गर्ष्ट करने का बार के द्वारा क्या किया जाता है सामिल किया जाता है साथ धी साथ कुछ और फी करता है यह प्रकाषीत करता है तो वो भी आप यार्ड केगा कुछ है करने टाइटल ठीक याद बखेगा करन्ट 喜歡 क्या करते हैं क्या ढेलिज करते हैं क्षे बारे बात करते बहुत्त अर्लोग ट है वह रिसरज पर पॉब्लिश करते हैं गजया रखते हैं इंयर्ज को प्रवाइड करते हैं यहां पर भी जो करन्ट टाइटल्स जो हैं वो किसके साथ जुड़े करन्ट टाइटल्स जो है वो किसके साथ जुड़े हैं तो आप याद रखेगा करन्ट टाइटल्स जो है वो न्यूकलेर के साथ जुड़े हैं न्यूकलेर यानि जो प्रमाणू आगे दो सवरूप उसके साथ युड़े वह तो जो कुर्ण टैटल जो है वो कि से लिट टैटल से इन लिख लीगा करन टैटल से इन न्यूक्लियर ठीक मा यांद रिपेगा करन टाइटल है न्यूकलेड nukleare science and technology ठीकन याद रखिंगा nuclear science and technology science and technology चनल्य राव मोड में इसका प्रकासन कारिया जाता है इसका प्रकासन कारिय जाता है तो इन परसनों को आप बड़े तरीके से क्या कीजिएगा तयार कीजिएगा एक बार अपन पूरा रिपीट करते हैं जिसे कोई चीज छुटी तो नहीं उसके बारे में बातचीत कर लेते हैं सबसे पहले अपने जो लिया है वह लिया बार को बार्क है क्या तो बार्क जो है वह भाबा ओटोमिक रिसर सेंटर है भाबा परमाणू या आणविक सोध 1909 को इनका जनम हुआ चोईस अक्टूबर 1966 में यह क्या हो गए थे इनकी मृत्ति हो गई थी यानि भारत को आणविक सकती संपन राष्ट बनाना चाहते थे बात करें यहां से जैसा आपने किया है कि लगबग कित्ते वरस तो आप याद रुकिए गा दूस्तों लगबग पच्पन वरस की अवस्ता में क्या है दोस्तों इनका निधन हो गया था अगर बात करें सबसे पहले परमाणु सकती संपन की कलपना करने वाले पर्थम व्यक्ति जो हैं वो कौन थे तो डोक्टर होमी जांगिर बाबा थे यह क्या करते हैं दोस्तों यह 1945 में सबसे पहले TIF F.R. यानि Tata Institute of Fundamental Research के नाम से मुंबई में क्या करते हैं संस्तान बना देते हैं जैसा आगे अपने पढ़ागी इसके बाद जो प्रकिरियाई जो है वो और ज्यादा तेज होती है तीन जनवरी सन 1954 को यह AEE के नाम से ट्रोंबे महरास्ता में क्या करते हैं सोसाइटी बनाते हैं वास्त में आगे चलकर वह AEE जो है वही किसमें आ जाती है वही बाद में बार्क के रूप में डवलप हो जाती है बार्क जो है वह एजूकेशन सोसाइटी के लिए AEE को प्रियोगित करता है नुक्लियर साइन्स एंड टेकनोलोजी पार्ट के ब्यात करें इंजिनेरिं है लाइब साइन्स का लिटरेचर यहां पर क्या किया जाता है डवलप किया जाता है उसकी विबिल्योग्राफी तयार की जाती है साथ ही साथ यह बिबिल्योग्राफी के अलावा खुछ एक महत्तों होइं पप्लिकेशन surprisingly होते हैं जिसमें निउकलीर इंफॉरमेशन यह बारे में शाब बात किया बिपलियोग्राफियोप विपोर्ट को सामिल किया क्रण्ट टाइटल से न्यूक्लेर साइन्स एंड टेकनोलोजी जो है उसको वाइँ के रूप में क्या करते हैं तो बार्क का जो है दूस्तों बार्क समझेगा कि बार्क जो है उसका न्यूक्लियर पावर के लिए ओटोमिक जो भारत के लिए पावर जाए उसके लिए क्या है दूस्तों इसकी एक इंपोर्टेंट बोमिक है यह इंपोर्टेंट अपिक है डॉक जो है वो इंपोर्टेंट है तो इसको आप बड़े अच्छे तरीके से याद रखिएगा अस्तापना आप याद रखिएगा कब अस्तापना की गई है कैसे अस्तापना की गई है इसका मुक्याले कहा था इसका नाम परिवर्तित कब किया गया वो सब की सब बाते जो है वह आ और नई क्लासेज के माध्यम चे तब तक के लिए जाहिएं